चुनावों के बीच जाने माने रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम लेते हुए एक बड़ी भविष्यवाणी कर दी है। प्रशांत किशोर ने दावा किया कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की निजी छवि में बहुत गिरावट आई है। विपक्षी दलों के गठजोड़ और इंडिया एलायंस के साथ बड़े पत्रकारों की ओर से बड़ा दावा किया गया है कि बीजेपी को इस चुनाव में तगड़ा घाटा होने वाला है, जबकि 2024 में बीजेपी 400 पार का नारा दे चुकी है। इस बीच पीके की भविष्यवाणी ने बड़ी सनसनी पैदा कर दी है। दरअसल प्रशांत किशोर देश के बड़े चुनावी रणनीतिकारों में से एक है। पीके ने अपनी रणनीतियों से कई पार्टियों को जीत का स्वाद चखवाया है। बात करें पीके की भविष्यवाणी की तो प्रशांत किशोर ने पत्रकार बरखा दत्त को दिए एक इंटरव्यू में कहा कि इस साल pm modi और बीजेपी के लिए लोगों के अंदर जो उत्साह साल 2014 और 2019 में था वो अब नहीं है। पिछले 10 सालों में लोगों के मन में केवल निराशा और बीजेपी के प्रति नाराजगी बढ़ी है। और मजेदार बात यह है कि इसके लिए विपक्ष ने कोई मेहनत भी नहीं की है। पीके का कहना है कि चुनावी नतीजों के बाद बेचैनी जरूर नजर आएगी। प्रशांत किशोर ने कहा कि मैं जो भविष्यवाणी कर रहा हूं वो हवा हवाई बिल्कुल भी नहीं है। प्रशांत किशोर ने अपने इंटरव्यू में कहा कि बीजेपी सरकार के खिलाफ लोगों में गुस्सा है। नरेंद्र मोदी के पहले कार्यकाल में 2014, 2019 में सिर्फ भूमि अधिग्रहण के मामले पर प्रदर्शन हुआ था, जबकि 2019, 2024 में सीएए एनआरसी, किसानों के मुद्दे और एससी एसटी एक्ट राइट को लेकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर प्रदर्शन हुआ। ऐसे में लोगों की असहमति और प्रदर्शन में 3 गुना इजाफा हुआ है। विपक्ष को लेकर भी प्रशांत किशोर ने कहा कि सरकार द्वारा कहा जा रहा है कि विपक्ष जमीन पर नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं है। जमीन पर सरकार के खिलाफ विरोध बहुत है और लगातार बढ़ता जा रहा है। लेकिन सच ये भी है कि विपक्ष उस स्थिति में नहीं है कि लोगों की नाराजगी को वोटों में बदल सके। प्रशांत किशोर का कहना है कि नरेंद्र मोदी की नेतृत्व वाली सरकार एक बार फिर आ रही है, लेकिन इस बार सीटों का नुकसान तो उठाना पड़ेगा। पश्चिम और उत्तर में बीजेपी को कोई बड़ा नुकसान नहीं होने वाला है। पीके ने मौजूदा सरकार के लिए जो भविष्यवाणी की है इसका पता तो 4 जून को चलेगा। प्रशांत किशोर ने rahul gandhi को लेकर भी बड़ी बात कही है। पीके ने कहा कि राहुल को ब्रेक लेना चाहिए। rahul gandhi को बहन प्रियंका को सारी जिम्मेदारी सौंप देना चाहिए। आपको बता दें कि pm modi के भाषणों में उतना असर अब देखने को नहीं मिलता जितना 2014 और 19 के चुनावों में असर था। लोगों ने मान लिया है कि pm modi अब मंदिर, मस्जिद और मंगलसूत्र से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं।